दोस्तों यह हमारे तरुन भाई है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में गार्ड है इनकी 12 और इसमें थोड़ी थी प्रॉब्लम आ रही थी कि इसकी पिन फाइर नहीं कर रही थी तो इसे चेक करने आये हैं कि क्या हुआ इसके अंदर तो इस थोड़ा सब पास में आईए आप इस सबसे पहले से हम लोड कर लेते हैं क्योंकि उसकी हमें ज़रूरत पढ़ने वाली है तो यह इस तरह से करने पर यह लोड हो जाती है अब हमें इसे अलग करके चेक करेंगे कि इसमें क्या हुआ हुआ है आप पास में आईए यहां दिखाए देखिए इसका एक देशी तरीक इसकी पावर कितनी है तो अभी हम इससे चला के देखते हैं कि इसका कैसा उचलता है देखिए इसका मतलब फाइरिंग पिन में की प्रॉब्लम है और यह वाला भी लोड है थोड़ा साब दूर हो यह तक कि दिखना चाहिए अब यह वाला चालू हम पहले चेक कर चुके हैं आपको बता रहे हैं अब देखिए वाला चालू है जिक्का कैसा जाएगा तो यह सिक्क्य क्या आवाज से दोस्तों इसका यह वाली फाइरिंग पिन अभी हमको उसकी प्रॉब्लम पता चली है यह तूट चुकी है तो बिना गोली चलाए भी आप प्रॉब्लम पता कर सकते हैं कि आपकी गन क्यों नहीं चल रही है वाइट वाले से रूप दीजे दोस्तों क्योंकि अब हमारी फाइरिंग रेंज पर आई है तो जैसे कि हमें पता है कि इसकी एक पिन खराब है फिर भी हम हंद्रेट फिट के डिस्टेंस से सामने टार्गेट दिखाईए वहाँ पर 4.8 से चेक करेंगे कि सेकंड वाला क्या ग्रूप बन रहा है अब जब आई है तो चेक कर लेते लोड़ किजिए इसको डालिए 4.8 आज आई आई आप पीछे से पीछे से दिखाईए जूम कर दीजे टार्गेट भी दिखना चाहिए जूम कर दीजे टार्गेट है सेंटर 4.8 के काईटरिस से हम इसको ग्रूप बी चेक कर लेते हैं कि कैसा हो रहा है ने तो फिर इसकी भी इनको रिपेरिंग करानी पड़ीगी वहाँ पर जाके चलाईए है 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 मैं मेरे घुक रुपि दिखाते हैelim पाइटन पास में पाइए और यहां से करके यहां तक के सका पैटन बना है और एक 4.8 यहां सेंटर में भी लगा है दो यहां पे भी लगे हैं तो यह इसका ग्रुप का पैटन बना धोस्तों पूर-पाइट का कार्ट्रिज का शक्ति मान का था हमारे पास में और गन दिखाई एक मिदा हम आपको दिखाते हैं यह इंडियन गन है और चोक बेरल है दोनों इतकी बेरल चोक है यह मेड इंडिया है गोविन लाल एंड संस कंपनी की शिकारी जो भी इनका वह है तो यह भी इन्होंने झाल झाल